नमस्कार दोस्तों, 11 महीने से लेकर 13 साल की उम्र के चार बच्चे, खतरनाक जानवरों और जहरीले पेड़ पौधों से भरा वीरान जंगल, क्रिमिनल गैंग से किडनैपिंग का खतरा। अगर कोई आम शख्स होता तो अपने हालात के आगे हाथ खड़े कर देता, लेकिन कोलंबिया के चार बच्चे कुछ अलग साबित हुए। उन्होंने 40 दिन के बाद भी अपना हौसला नहीं खोया। इस घटना ने न सिर्फ कोलंबिया बल्कि पूरी दुनिया को हैरान कर रख दिया। चलो जानते हैं पूरी कहानी विस्तार में। मैं हूं सिद्धार्थ, आप देख रहे हैं KISSE KAHANI। 1 मई 2023 को कोलंबिया के मिलिट्री हेडक्वार्टर में इमरजेंसी कॉल की घंटी बजती है। उन्हें लगता है कि कोई ड्रग कार्टेल से मुठभेड़ हुई है, क्योंकि कोलंबिया में ये आम बात थी। अगर आपको ड्रग कार्टेल के बारे में जानना है तो आई बटन पर क्लिक करके आप Pablo Escobar the drug lord पर वीडियो देख सकते हैं। घंटी बजती है और समाचार मिलता है कि Amazon Jungle के ऊपर जाते हुए एक पैसेंजर प्लेन को अचानक से संपर्क टूट गया है। आशंका जताई गई कि प्लेन क्रैश हो चुका होगा और जहां तक है कोई बचा भी ना हो, क्योंकि प्लेन क्रैश हुआ था Amazon के जंगल में, जो कि दुनिया का सबसे खतरनाक जंगल है। दलदली जमीनें हैं, खतरनाक जानवर और जहरीले पेड़ पौधों से घिरा हुआ है जंगल। कहा गया अगर प्लेन क्रैश से बच भी गया होगा तो ये जंगल उसे निकल जाएगा। दुविधा ये भी थी कि फ्लाइट की अंतिम लोकेशन किसी को नहीं पता थी। फिर शुरू हुआ सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन, जिसमें Colombia force, air force, local police और कुछ वॉलंटियर भी शामिल थे। साथ ही में कुछ खोजी कुत्ते भी थे। रेस्क्यू टीम में लगभग 400 से ज्यादा आदमी शामिल थे। जानते हैं कौन-कौन था उस प्लेन में। एक पायलट और एक लेडी पैसेंजर के साथ उनके चार बच्चे, जिसमें एक लड़के की उम्र 11 महीने थी और एक लड़की की उम्र 13 साल। बाकी के दो लड़कों की उम्र 6 और 9 साल थी। ये लेडी अपने पति से दूर रहती थी कुछ आपसी कारण की वजह से, पर कभी-कभी बच्चों को उनके पिता से मिलाने के लिए आती जाती रहती थी। बच्चों के पिता एक प्रसिद्ध इंसान थे। अप्रैल 2023 में बच्चों को उनके पिता से मिला के 1 मई को वापस जा रही थी, तब यह हादसा हुआ। 330 किलोमीटर का रास्ता एक छोटे से प्लेन से तय कर रही थी। तभी Amazon के जंगल के ऊपर उड़ते हुए पायलट को इंजन में कुछ खराबी का पता चला। उसने कंट्रोल रूम को इसकी खबर दी, पर जल्द ही उनका भी संपर्क उनसे टूट गया। तो आप ही बताइए, जंगल ऐसा कि जिसमें खाने पीने की चीजों में भी जहर हो, जहां दिन से लंबी रात हो, सर्वाइवल के लिए कुछ ना हो। आपने ये सीन फिल्मों में देखे होंगे, पर यहाँ ना कोई टीम थी, ना किसी तरह का जरूरतमंद सामान, और सबसे बड़ी बात, ना कोई रिटेक का ऑप्शन। कहा गया कि कोई चमत्कार ही उन्हें जिंदा बचा सकता है। रेस्क्यू टीम को 15 दिन बाद प्लेन का मलबा मिला, जिसमें दो डेथ बॉडी थी, एक पायलट की और दूसरी उस लेडी की।
पर बच्चों का कोई नामो निशान नहीं था। मलबे से थोड़ी दूर खोजी कुत्ते को एक छोटे बच्चे की दूध की बोतल मिली। उसके बाद बच्चों के बचने की उम्मीद बढ़ गई। सर्च और तेज कर दिया गया। कुछ आदिवासियों से भी मदद ली गई। प्लेन से ढाई किलोमीटर दूर एक लकड़ियों से बनाया हुआ एक कैंप और कुछ कपड़े भी मिले। सत्रह मई को कोलंबिया के राष्ट्रपति ट्वीट कर देते हैं कि बच्चे मिल गए हैं। उसके चंद घंटों बाद वो ट्वीट डिलीट करना पड़ा। उन्होंने कहा कि उनके पास तक कोई रॉन्ग इन्फॉर्मेशन पहुंची थी। इसी कारण उन्हें काफ़ी आलोचनाओं का सामना भी करना पड़ा। रेस्क्यू टीम को जो भी उम्मीद थी, अब वो धीरे धीरे कम होती जा रही थी हर दिन के साथ। खोजी दल के अधिकारी ने कहा कि बच्चों को ढूंढना जैसे घास में सुई ढूंढने बराबर है। फिर 9 जून को आर्मी के रेडियो पर आवाज आती है, मेरे कल मेरे कल मेरे कल। ये आर्मी का कोड था कि चारों बच्चे मिल गए हैं। कोई भी गंभीर हालत में नहीं था, पर उन्हें सीधे आर्मी हॉस्पिटल ले जाया गया। यह कोई चमत्कार से कम नहीं था। बच्चों से पूछा गया कि 40 दिनों के बारे में उनकी स्टोरी क्या थी, और स्टोरी एक दिल दहलाने वाली थी। क्रैश के बाद बच्चों की मां जिंदा थी, पर गहरी चोट आई थी। कुछ दिनों के बाद जब मदद नहीं आई तो उसने लड़की को बुलाया और कहा कि तुम सब जिंदा रहोगे और अपने डैड के पास जाओगे। जितना प्यार मैं तुमसे करती हूँ वो भी तुमसे उतना ही प्यार करते हैं। इसके बाद माँ ने दम तोड़ दिया। फिर कमान तेरह साल की लड़की ने संभाली। उसने जो भी अब सीखा था अपने पिता और उनकी फैमिली से, उसने वो सब याद किया। उसके पिता एक समुदाय के लीडर थे तो उनका जंगल में काफ़ी आना जाना था। उसने शेल्टर बनाए, जहरीले फलों की पहचान करी, एक पेड़ कसावा जिससे रोटी का आटा भी बनाया जाता है कोलंबो में। उसने खाकर ऐसा टाइम भी गुजारा। अंत में जब उसने ऑफिसर को देखा तो उसके मुंह से निकला, मैं भूखी हूं। देश के राष्ट्रपति कहते हैं कि आज खुशी का दिन है, यह किस्सा इतिहास में दर्ज होगा। आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा उत्साह बढ़ाएं। धन्यवाद।